Hello everyone, welcome to Eklavya study point and I am Sachin. आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को class 11 ki hindi से जो आपका चैप्टर है गूँगे, इसकी easy summray करवाने वाला हूं। और ये न्यू वीडियो है 2024-25 सेशन के स्टूडेंट्स के लिए। और इस वीडियो के खत्म होने के बाद आप सभी को इसकी फ्री पीडीएफ भी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो चलिए फिर वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हैं, यूज़र नेम आप सभी के सामने दिया हुआ है। और अगर आपको हमारे फ्री pdf notes डाउनलोड करने हैं तो आप टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करें और टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको class 11 E S P search मारना है। ये हमारे Telegram Group का यूज़र नेम है, यहीं पे आपको जितनी भी पीडीएफ्स हैं वो मिलती रहेंगी टाइम टू टाइम। तो अब हम चलते हैं अपने चैप्टर की तरफ जो कि है गूँगे। तो गूँगे का परिचय देखेंगे। गूँगे यानी कि जो गूँगा होता है, ठीक है, जो बोल नहीं सकता उसको हम गूँगा कहते हैं। तो इस स्टोरी के अंदर एक लड़का है जो गूँगा है, वो बोल नहीं सकता। तो गूँगे को देखकर सभी लोगों में उसके बारे में जानने की जिज्ञासा होती है, ठीक है। एक दिन क्या होता है, वो गूँगा लड़का जो है वो जब खड़ा होता है तो सभी उसकी तरफ देखते हैं और सभी को उसके बारे में जानने की जिज्ञासा यानी कि जानने की इच्छा होती है। तो गूँगे ने अपने कानों पर हाथ रखकर इशारा किया कि वो जन्म से ही वज्र बहरा, जिसे पूर्ण रूप से सुनाई नहीं देता हो, और इसी के कारण वो गूँगा भी है, यानी कि सुन भी नहीं सकता, बोल भी नहीं सकता, बस इशारों में वो बात करता है। तो ये गूँगे का इंट्रोडक्शन हो गया थोड़ा सा। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो देखो, एक तो उसको बोलने में भी कठिनाई है, ठीक है, और उसको सुनने में भी कठिनाई है, और वो बचपन से ही वज्र बहरा है। वज्र बहरा यानी कि जो बचपन से सुन ही नहीं सकता। ओके, तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो लोगों ने उसके माता-पिता के बारे में पूछा तो उसने मुंह के आगे इशारा करके बताया कि जब वो छोटा ही था तब माँ जो घूंघट काटती थी भाग गई और बड़ी-बड़ी मूंछों वाला बाप मर गया। यानी कि इशारे से बता रहा था जो मेरी माँ है, ऐसे करके बताता है कि वो मर गई थी, जो मेरे पापा थे उनकी मूछें थी और वो भी मर गए, ठीक है, सॉरी जो माँ थी वो भाग गई थी और जो पिता है वो मर गए थे, और इसलिए उसे बुआ फूफा ने पाला था जो उसे मारा करते थे। अब देखो, माँ बाप नहीं थे तो अनाथ हो गया था, तो इसको पाला किसने था? इसके बुआ और फूफा ने, और वो इससे बहुत काम करवाते थे और उसको मारते पीटते भी थे। तो गूँगे के साथ बहुत अत्याचार होते थे। गूँगे के प्रति लोगों की संवेदना, तो जब गूँगे के बारे में सभी लोगों ने जाना तो लोगों के अंदर एक संवेदना का भाव पैदा होता है, और गूँगे की ये जो व्यथा है, यानी कि जो इसकी ये परेशान कर देने वाली स्थिति है, ये बहुत पीड़ादायक है, यानी कि वो बेचारा बहुत दर्द सहन कर रहा है। और सभी लोगों का हृदय करुणा से भर गया, यानी कि सभी लोगों में दया और ये सब की भाव, मतलब भावनाएं आने लगी कि यार ये बहुत ज़्यादा परेशान रहता है। और वो बोलने का बहुत प्रयास करता था लेकिन कुछ बोल नहीं सकता था क्योंकि गूँगा है। अब वो बोलेगा तो बस खराश की आवाज़ आएगी और थोड़ा सा वो मतलब प्रयास कर सकता है, पर वो बोल नहीं सकता था। तो केवल कर्कश काएं काएं यानी कि कुछ इसी तरीके से आवाज़ें निकलती थी, पर वो पूरा साफ बोल नहीं पाता था क्योंकि वो गूँगा था।
अब आगे क्या होता है, अस्फुट ध्वनियों का वमन, जैसे आदि मानव अभी भाषा बनाने में जी जान से लड़ रहा हो, यानी कि उसकी बोली ऐसी लगती है मानो उसकी ध्वनि सही से निकलती ना हो। जब आदि मानव था मनुष्य, वो बोल नहीं सकता था और उसको कोई भाषा का ज्ञान नहीं था, तो जब वो आदि मानव भाषा सीखने का प्रयास कर रहा था तो वैसी आवाज़ लगती है गूँगे की सुनने में, खरखड़ खरखड़ ऐसी आवाज़ आती है। तो किसी ने बचपन में गला साफ करने की कोशिश में काकल काट दिया और वह ऐसे बोलता है जैसे घायल पशु कराह उठता है। यानी कि किसी ने बोला कि यार किसको बचपन में यार इसका ये जो गला है किसी ने काटा था या क्या हुआ था जो ये बोल नहीं सकता, और वो जब बोलता है तो ऐसा लगता है मानो जब किसी जानवर को चोट लगती है तो जैसे वो कराह उठता है ना, वैसे ही ये गूँगे की आवाज़ आती थी। मान लो कोई जानवर रो रहा हो, कराह उठ रहा हो, तो बहुत ज़्यादा परेशान था। तो वहीं पे मोहल्ले में एक महिला थी जिसका नाम चमेली था। तो चमेली ने पहली बारी अनुभव किया कि यदि गले में काकल तनिक ठीक नहीं हो तो मनुष्य क्या से क्या हो जाता है। काकल यानी कि ये जो हमारा एरिया होता है, अगर ये सही से काम नहीं करता ना तो मनुष्य को बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो ये बहुत बड़ी यातना है कि आप अपने दिल से बहुत सारी बातें कहना चाहते हो पर आप वो बातें उगल नहीं पाते क्योंकि आप गूँगे हो और आप बोल नहीं पाते। तो ये बहुत बड़ी समस्या है अपने आप में। अब हम आगे बढ़ते हैं। गूँगे का स्वाभिमानी व स्वावलंबी होना। अब जो गूँगा है वो बेचारा बहुत स्वाभिमानी था, क्योंकि गूँगे की ये दुख भरी कहानी सुनकर सभी सोच रहे थे कि ये खाता कैसे होगा, रहता कहाँ होगा, क्या करता होगा, किस तरह अपना जीवन काट रहा होगा। तो गूँगा इशारे में बताता है कि मैं हलवाई के यहाँ पर रात भर लड्डू बनाता हूँ और कढ़ाइयों को मांजता हूँ, नौकरी करता हूँ, कपड़े भी धोता हूँ, लेकिन किसी से मांग कर नहीं खाता। यानी कि गूँगा मेहनती है, ठीक है, स्वाभिमानी है, खुद से खुद का काम करता है, किसी के आगे हाथ कभी नहीं फैलाता। सीने पर हाथ रखकर इशारा करता है कि हाथ फैलाकर कभी नहीं मांगा, भीख नहीं लेता कभी भी। और अपने हाथों के ऊपर, भुजाओं के ऊपर इशारा करके बताता है कि इनसे मेहनत करता हूँ और खाता हूँ, और पेट बजाकर दिखाया इसके लिए, यानी कि अपने पेट के लिए खुद कमाता हूँ, खुद खाता हूँ। तो गूँगा यह भी बता देता है कि आप यदि इन इशारों को करेंगे तो मैं घर के सारे काम कर सकता हूँ। यानी कि वो इशारों में बताता है वहाँ पे चमेली को कि मैं आपके घर का भी सारा काम कर सकता हूँ, ठीक है, मेरे को काम करना आता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। चमेली द्वारा गूँगे को नौकर रखना। अब होता क्या है भाई, चमेली जब ये सारी कहानी सुनती है तो वो गूँगे को ये विचार करती है कि क्यों ना इसको नौकर रख लिया जाए, ठीक है। तो गूँगा अपने गजब के इशारों से अपना भाव विचार जो भी था वो व्यक्त करता है इशारों इशारों में, और वो दूध भी लेकर आता है। और कच्चा मंगा, अगर आपको कच्चा दूध चाहिए तो आप जैसे आप दूध निकालते हो, ठीक है, जो थन से, जो भैंस या गाय से हम दूध निकालते हैं, तो वो इशारा कर दो, वो कच्चा दूध ले आएगा। ओटा हुआ मंगवाना है तो हलवाई जैसे ऐसे ऐसे करके बता दो, ठीक है, तो वो वैसा दूध ले आएगा।
और यानी कि आप बस उसको इशारा दे दो गूँगे को, वो समझ जाएगा कि उसको क्या लेके आना है और क्या काम उससे आपको करवाना है। बस इशारा सही होना चाहिए। साग मंगवाना हो तो गोल गोल करो, ठीक है, ऐसे गोल गोल यूं करके बताओ या ऐसे ऐसे करके बताओ, तो वो साग ले आएगा। तो चमेली उससे बहुत प्रभावित हो जाती है, अट्रैक्ट हो जाती है और गूँगे को कहती है क्या हमारे यहाँ पर रहना चाहेगा? तो गूंगा हाथ से इशारा करता है, क्या दोगे अगर मैं आपके साथ काम करता हूँ, क्या मिलेगा मुझे? तो चमेली ने उसे चार रुपए का इशारा करा कि चार रुपए मिलेंगे और खाना भी मैं दे दिया करूंगी। तो गूंगा एक्सेप्ट कर लेता है इस प्रपोजल को, यानी कि वो जो चार रुपए मिल रहे हैं उसको, वो उसको वो ले लेता है, ठीक है, और उसको जो खाने का भी प्रस्ताव मिला है वो उसमें एग्री हो जाता है। गूँगे का घर से भाग जाना तथा चमेली का क्रोधित होना। अब गूँगे के अंदर ना एक गंदी आदत थी, बहुत बुरी आदत थी कि वो जहां भी काम करता था वो आए दिन वहां से भाग जाता था काम छोड़कर। तो गूंगा जो है वो चमेली के घर रहने लगा और कई बारी बच्चे उसको चिढ़ाते भी थे, छोटे बच्चे, कि ये कैसे बोलता है, घर घर करके आवाज आती है, गूंगा है ये तो। पर वो बुरा नहीं मानता था फिर भी उन बातों का। किंतु जगह जगह पर गूँगे की एक आदत थी, एक रिकॉर्ड था कि वो कहीं टिक कर काम नहीं करता था, नौकरी करके भाग जाता था। तो ये आदत उसकी अभी भी गई नहीं थी। तो एक दिन अचानक वो छुपके से घर से निकलकर भाग गया। जब चमेली ने उसे पुकारा गूँगे, तब वो कोई उत्तर नहीं देता और वहां से भाग जाता है। यानी कि जो उसकी पुरानी आदत है, जहां भी काम करता है वहां से छोड़ के भाग जाने की, वो यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। फिर वो कहती है भाग गया होगा, चमेली के पति ने उदासीन स्वर में कहा। यानी कि जब वो वहां से भाग जाता है तो चमेली का पति भी वहीं बैठा था। अब वो थोड़ा सैड होके कहता है कि भाग गया होगा, इतना अब क्या उसका पीछा कर रहे हो। तो चमेली को कुछ समझ नहीं आया कि आखिर वो गूंगा भागा क्यों, क्योंकि अभी तक तो कुछ ऐसा चमेली ने उसको बोला नहीं है, तो गूंगा आखिर भागा क्यों। फिर वह रसोई घर में जाकर मन ही मन उसे नाली का कीड़ा कहती है कि ये तो है ही नाली का कीड़ा, ये इसको तो ऐसे लोगों को काम पे रखना ही बेकार है, ये नाली के कीड़े हैं। तो एक छत उठाकर सिर पर रख दी, फिर भी मन नहीं भरा। छत उठाकर सिर पर रखने का मतलब होता है उसको रहने का आश्रय दिया। गूँगे को ये बोला गया कि भाई आप यहाँ पे रह सकते हो, ठीक है, काम भी करो, खाना भी मिलेगा। पर शायद उस गूँगे को ये बात भाई नहीं और वो ये जगह छोड़कर चला गया। तो जब जो चमेली है वो खाना पकाकर बच्चों समेत खुद भी भोजन कर लेती है तो गूंगा वापस लौटता है। यानी कि अब गूंगा वापस आ गया घर पे, भाग गया था फिर वापस आ गया और भूख होने का इशारा करता है, कहता है मुझे भूख लग रही है, ठीक है, इस वजह से मैं आया हूँ। चमेली उसको दो रोटियां फेंक कर देती है ऐसे, ले उठा और खा, ठीक है। और उसके खा लेने के बाद चिमटा लेकर उसकी खबर लेती है कि बता गूँगे तू कहाँ गया था, और वह घर से भागकर कहाँ गया था। बार बार वो उससे पूछती है चिमटा लेकर कि जल्दी बता भाई कहाँ पे गया था तू।
फिर गूँगा पीठ पर चिमटा पड़ने पर भी नहीं रोता, क्योंकि उसको चिमटों से उसकी सही से सुताई होती है, तीन चार चिमटे लगते हैं फिर भी वो बोलता नहीं, क्योंकि उसे अपने अपराध का भान था, उसे पता था भाई मैंने गलती करी है, मैं भागा हूं, तो वो चिमटे खा लेता है। ये देखकर चमेली की आंखें भी भर आती है, वो भावुक हो जाती है और तब गूँगा भी रो पड़ता है। यानी कि इतनी इमोशनल स्टोरी चल रही है, वो बेचारा चिमटा खा रहा है, अब वो चिमटा मारने वाली खुद इमोशनल हो गई उसको, और गूँगा जो था वो भी रोने लग गया। और इस घटना के बाद गूँगे के भागने और पुनः लौटने आने का क्रम जारी रहा, यानी कि ये आदत उसकी सुधरी नहीं, आए दिन वो घर छोड़कर भाग जाता था फिर वापस आ जाता था, इसमें कोई सुधार नहीं आया। तो चमेली सोचती थी कि गूँगे ने घर से भागकर भीख मांगी होगी, यानी कि वो तो तरह तरह के ख्याल लाती थी, ये गूँगा बाहर क्या करने जाता है, क्या ये भीख मांगने जाता है या फिर क्या करने जाता है। ओके, गूँगे की सहनशीलता और कृतज्ञता। अब हम इसमें ये देखेंगे कि गूँगा बहुत सहनशील आदमी था। एक दिन चमेली का बेटा, चमेली कौन है, गूँगे की मालकिन है, तो मालकिन का बेटा अगर गूँगे को कुछ बोलेगा तो भाई उसको सहन करना पड़ेगा, क्योंकि वो उसकी मालकिन का बेटा है, वो उसको वापस नहीं कुछ कर सकता था। होता क्या है, चमेली का बेटा बसंता गूँगे को चप्पड़ जड़ देता है, यानी कि उसको एक थप्पड़ मारता है वो गूँगे को, जबकि वो छोटा था, बलशाली गूँगा ज्यादा था, वो चाहता तो उसको वापस मार सकता था पर वो नहीं मारता, क्योंकि वो उसके मालकिन का बेटा था। परंतु गूँगा बसंता पर पलटवार नहीं करता और गूँगा रोने लगता है बेचारा, ठीक है। और उसके रोने की कर्कश की आवाज सुनकर, कर्कश यानी कि थोड़ी ऐसी खराश जैसी आवाज आती है, जैसे गूँगे जो बोलने का प्रयास करते हैं पर बोल नहीं पाते, ठीक है। तो चमेली वहां आ जाती है। तो बसंता के ये कहने पर कि गूँगा उसे पीटना चाहता था, देखो भाई ये लड़का कितना तेज है, इसने खुद ने उसको चप्पड़ जड़ा था और अपनी माँ को कह रहा है कि ये गूँगा मेरे को मारने आ रहा था। ओके, तो ऐसे जो बच्चे होते हैं बहुत खतरनाक होते हैं। तो अब होता क्या है, गूँगा बेचारा रो रहा था, उसको तो थप्पड़ पड़ा था, तो चमेली गूँगे पर ही गुस्सा आने लगती है, क्यों रे तूने मेरे बेटे को कैसे मारा। तो चमेली की भाव भंगिमा समझ गूँगा उसका हाथ पकड़ लेता है। गूँगा जब पिटने वाला होता है तो हाथ पकड़ लेता है ऐसे, और चमेली ऐसे घृणा से हाथ छुड़ाते हैं कि हाथ छोड़ मेरा, पीछे हट, मतलब तू तो गंदी नाली का कीड़ा है, मेरा हाथ कैसे पकड़ रहा है, हाथ छोड़। घृणा यानी कि बहुत हीन भावना से उसको देखती है और रसोई में जाकर अपना काम करने लगती है, और गूँगा बेचारा रोता रहता है एक कोने में बैठा हुआ। तो रोटी पकाती हुई वो सोचती है कि आखिर गूँगा बसंता से अधिक बलशाली है, फिर भी उसने उस पर हाथ नहीं उठाया, पर मेरा हाथ पकड़कर शायद वह मुझे बताना चाहता था कि वह निर्दोष है। भाई अगर गूँगा चाहता तो वो बसंता को ऐसा मारता अच्छे से, क्योंकि बलशाली गूँगा ज्यादा था। और गूँगे ने चमेली का हाथ पकड़ा था, रोका, मतलब रोक के वो ये बताना चाह रहा था कि मैं निर्दोष हूं और वो मुझे मार रहा था आपका बेटा, ठीक है। तो चमेली को ये बात फील होने लगती है कहीं ना कहीं।
तो चमेली को यह सोच विस्मय, मतलब बहुत ज़्यादा वो ऐसा हो जाती है कि गूँगा शायद ये समझता है कि बसंता उसके मालिक का बेटा है, इसलिए वह उस पर हाथ नहीं उठा सकता। यानी कि गूँगे ने जरूर ये सोचा होगा कि जो बसंता है वो मेरे मालकिन या मालिक का बेटा है, तो उसके ऊपर हाथ नहीं उठाना चाहिए। इसी तरह हमें ये पता चलता है कि जो गूँगा है वो अपने आश्रयदाता, आश्रयदाता यानी कि जो आपको आश्रय देता है, जो आपको रहने को देता है, जो आपको खाने को देता है, उसके बच्चों के प्रति कितना सहनशील है कि उसका बच्चा आके उसको एक थप्पड़ मार रहा है, फिर भी वो उसको रिप्लाई में कुछ नहीं कर रहा। तो इससे पता चलता है वो कितना ज़्यादा सहनशील है। ओके, तो ये बात आप याद रखना। गूँगे को घर से बाहर निकालना, अब इसमें देखते हैं क्या है। तो एक दिन घृणा से विक्षुब्ध होकर चमेली गूँगे से पूछती है कि क्या उसने चोरी की है, कि एक ऐसा चोरी का आरोप लगता है गूँगे के ऊपर। तो वो पूछती है बहुत घृणा के साथ, जैसे कि गूँगा कहीं का चोर हो, ठीक है। तो गूँगा चुपचाप सिर झुका लेता है और मतलब उसने कोई ऐसी चीज़ नहीं करी होती। चमेली सोचती है शायद अपराध स्वीकार कराकर दंड दिए बिना ही गूँगे को सुधारा जा सकता है, यानी कि दंड देने की जरूरत नहीं है, इसका अपराध जो है ना वो स्वीकार करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और होता क्या है, हाथ पकड़कर वो उसे घर से बाहर निकल जाने का इशारा करती है, उसका हाथ पकड़ती है और कहते हैं यहाँ से निकल जा, यहाँ से बाहर जा, वापस आइयो मत। और फिर आवेश यानी कि गुस्सा, आवेश का मतलब होता है बहुत ज़्यादा गुस्से में आके, ठीक है, गुस्से में आकर कहती है रोज रोज भाग जाता है, पत्ते चाटने की आदत पड़ गई है, कुत्ते की दुम क्या कभी सीधी होगी, क्योंकि भाई गूँगा आए दिन भाग जाता था। तो वो बस, जो अब चमेली है वो गुस्से में आ गई, वो कहती है कि रोज रोज भाग जाता है, ये तो कुत्ते की दुम की तरह हो रखा है, कुत्ते की दुम कभी सीधी नहीं होती ना, वैसे ही कभी भी ये गूँगा सुधरेगा नहीं, ये बार बार भागता ही रहेगा, नहीं रखना हमें तुझे, जा तो इसी वक्त निकल जा यहाँ से, बाहर निकल, ठीक है। तो गूँगा समझ जाता है कि मालकिन नाराज है उसके ऊपर और उसे घर से बाहर निकालना चाहती है, पर वो वहीं खड़ा रहता है। तब चमेली उसे हाथ पकड़कर दरवाजे से बाहर कर देती है, उसको धकेल के बाहर कर देती है कि चल निकल यहाँ से, तेरी कोई जरूरत नहीं है हमें। फिर अत्याचार के प्रति गूँगे का विद्रोह, ये समझते हैं इसमें क्या होता है। तो गूँगा जब वहां से चला जाता है तो उसके घंटे भर बाद ही शकुंतला और बसंता चिल्लाकर अम्मा अम्मा पुकारने लगते हैं। यानी कि जो चमेली के बच्चे हैं बसंता वगैरह, वो आकर कहते हैं अम्मा अम्मा। गूँगा जो है ना खून में पूरा लथपथ था, लहू लुहान, यानी कि गूँगा पूरा खून में भीगा हुआ घर के दरवाजे पर सर रखकर कुत्ते की तरह चिल्ला रहा था। यानी कि जैसे आप कुत्ते को कभी पत्थर मारते हो, जैसे वो चिल्लाता हुआ भागता है ना, गूँगा वैसे चिल्ला रहा था जैसे किसी पशु को चोट लगी हो, और उसको पूरा सर से खून निकल रहा था। और उसे सड़क पर कुछ लड़कों ने पीटा था, क्योंकि गूँगा होने के चलते उसे दबना स्वीकार ना था। भाई उसको छेड़ रहे होंगे, बेचारा गूँगा है, उसको चिढ़ा रहे होंगे, और वो नहीं चाहता था कि कोई उसको दबाव में डाले और वो किसी से ऐसे मतलब कोई भी कमेंट पास कर रहा है और वो सुन ले। तो उसका सिर फट गया था लड़ाई में, और चमेली चुपचाप यह सब देख रही थी। तो गूँगा ये पता चलता है कि जहां अपने मालकिन के बेटे ने उसको थप्पड़ मारा था तो उसने कुछ रिएक्शन नहीं दिया, तो पता चलता है वो अपने आश्रयदाताओं के लिए बहुत रिस्पेक्ट रखता है। वहीं किसी गली में राह चलते लड़कों ने जब उसको छेड़ा तो गूँगे ने लड़ाई करी, खून खराबा भी हुआ। तो इससे पता चलता है गूंगा लड़ना भी जानता था और हाँ, अपने लिए आवाज़ उठाना, अपने हक के लिए आवाज़ उठाना वो जानता था। अब ये गूंगा तो था एक वाकई में असल में गूंगा, लेकिन हमारी सोसाइटी में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बोलना जानते हुए भी गूंगे रहते हैं। जैसे आपकी आंखों के सामने किसी लड़की के साथ कुछ गलत हो रहा है और आप अगर चुप खड़े हो तो आप एक गूंगे हो। आपके पड़ोस में कोई घरेलू हिंसा हो रही है तो आप गूंगे हो अगर उसको देख रहे हो, आप भी समाज में गूंगे कहलाओगे। आपके सामने समाज में पब्लिक प्लेस में किसी लड़के के साथ भी अगर कुछ गलत हो रहा है, आप अगर कुछ नहीं कह रहे हो तो आप भी एक गूंगे हो। तो ये स्टोरी हमें ये एक मैसेज देती है कि हमारे सोसाइटी में ऐसे कई गूंगे घूम रहे हैं जो सिर्फ तमाशा देखते हैं खड़े होके। ओके, तो इस तरीके से ये स्टोरी है। और वो ये सोचने लगती है चमेली कि आज ये गूंगा जो आपने देखा अपनी स्टोरी में वो तो असलियत में गूंगा था, पर ऐसे कई गूंगे हैं जो अनेकों रूपों में आपको अपने आसपास देखने को मिल जाएंगे, जो न्याय और अन्याय को जानते हुए भी अत्याचार के खिलाफ आवाज नहीं उठाते और मुंह बंद करके खड़े रहते हैं। ऐसे लोग असलियत में गूंगे वो हैं जो गलत को गलत नहीं कहते, ठीक है, और सही को सही नहीं कहते, वो असली गूंगे हैं। तो इसी के साथ ये गूंगे चैप्टर खत्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, स्टोरी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक लिखें और वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।